नमस्कार, आपका स्वागत है Asia News India में। मैं पूनम आपके साथ। पंजाब एएपी से राज्यसभा सांसद राघव चड्ढा ने कहा कि I.N.D.I.A गठबंधन अपना पहला चुनाव लड़ने जा रहा है। 18 जनवरी को चंडीगढ़ में होने वाला मेयर चुनाव केवल चंडीगढ़ तक सीमित नहीं है, यह देश की राजनीति की तस्वीर, दिशा और दशा बदलने वाला है। यह लोकसभा 2024 चुनाव की नींव रखेगा। यही चुनाव का आगाज होगा। उन्होंने कहा कि गठबंधन पहली बार भाजपा का सामना करने जा रहा है। यह पहले मैच के रूप में माना जाएगा। हमें विश्वास है कि हम इस चुनाव को जीतेंगे। उन्होंने कहा कि इस चुनाव को आम चुनाव न समझे। जैसे टीम इंडिया का जब भी किसी टीम से मुकाबला हुआ तो भारत को लोग जिताते हैं। वहीं इस चुनाव के बाद स्कोर इंडिया एक और भाजपा शून्य होगा। I.N.D.I.A गठबंधन का भाजपा से पहला मुकाबला होगा। वहीं इस जीत का मैसेज देश के कोने-कोने तक पहुंचेगा। ये लोगों के मन में एक आशा की किरण दिखाएगा। वहीं 2024 में केंद्र में भाजपा से मुक्त करवाएगा। सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार 14 जनवरी को दिल्ली में आम आदमी पार्टी के संयोजक अरविंद केजरीवाल व राघव चड्ढा की बैठक राष्ट्रीय कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे से हुई है। इसके बाद दोनों पार्टियों के नेताओं के रुख बदले हुए नजर आ रहे हैं। लोकसभा सीटों के बंटवारे का फैसला बाद में लिया जाएगा। इस पर क्रिकेट की तरह प्रति बॉल कमेंट्री नहीं हो सकती है। जैसे कोई महत्वपूर्ण फैसला लिया जाएगा उसके बारे में जरूर जानकारी शेयर की जाएगी। उन्होंने बताया कि कांग्रेस नेताओं से हमारी मीटिंग में कई बिंदुओं पर चर्चा हुई। उन्होंने कहा कि आप और कांग्रेस साथ आते हैं तो हम दो नहीं ग्यारह हो जाएँगे। अरविंद केजरीवाल राम भगत हैं, जब भी कोई काम करते हैं तो उन्हें लेकर आते हैं। किसी से सर्टिफिकेट नहीं लेना पड़ेगा। अभी राम मंदिर का न्योता नहीं आया है, जब आएगा तो बता दिया जाएगा। चंडीगढ़ में 18 जनवरी को होने वाले मेयर चुनाव को लेकर एएपी, कांग्रेस व भाजपा चौकन्नी है। कांग्रेस के पार्षद दो दिन पहले शिमला गए थे, लेकिन आम आदमी पार्टी के साथ हुए गठबंधन के बाद वह चंडीगढ़ आ गए थे। इसके बाद मेयर पद के उम्मीदवार जसवीर बंटी ने अपना नामांकन वापस ले लिया। अब फिर कांग्रेस के सभी पार्षदों को रोपड़ के एक होटल में भेज दिया गया है। अब चुनाव वाले दिन ही वह वापस आएँगे। आम आदमी पार्टी के पार्षद भी रोपड़ के एक रिसोर्ट में रुके हुए हैं। वहीं भाजपा ने अपने सारे पार्षदों को पंचकुला के एक गेस्ट हाउस में रोका हुआ है। इसी के साथ बने रहें Asia News India के साथ। धन्यवाद।